दोस्तों आपका जो पहला है आप पढ़ते हैं बिटामिन A का रासानिक नाम रेटिनल ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या देखना है बिटामिन A कि A क्या है A4 Apple और Apple लेने अब आप जाती हो तो क्या करते हो रेट करते हो कि ऐसे उठा के लिए आते हो उसने बोला पचपर रोपे किलो आपने कदो देडो नहीं रेट करते हो नहीं इतने रेट में देडो यहना तो रेट करते हो तो विटामिन A और A4 Apple Apple का rate करते हो तो vitamin A का रासाइनिक नाम क्या हो जाएगा retinol retinol याद रख लेना है आपको vitamin A का retinol आप से पूचा जाएगा vitamin A का retinol रासाइनिक नाम क्या है तो आप बोलोगी retinol ठीक है अब दोस्तो अब आया है आपको V1 V2 यह आपको कभी याद नहीं होते हैं लेकिन मैंने एक बहुत अच्छी कहानी बनाई है जिसको आपको याद कर लेना है दोस्तो आपको पता है दोस्तो बी फॉर क्या होता है बॉल बोल देते हो आप लोग लेकिन यहाँ पर आपको लेना है बी फॉर बॉलक बी फॉर बिट्टू आप लोग बोलते हैं आपने छोटे से बालक को बिट्टू वो ही बिट्टू है बी फॉर बिट्टू ठीक है दोस्तों एक बाद बताना कि जब बलक एक साल का होता है आपने यहाँ पर वीबन का राजानिक नाम पढ़ना है जब बलक एक साल का होता है तो वो क्या करता है मिनमिन आता है कि नहीं मिन बालक मिन मिन आता है तो मम्मी उसे थाय थाय थपड़ी सुनाती है तो क्या हो जाएगा आपका थाय मिन ठीक है याद हुआ की नहीं हुआ बी बन अनिकी एक साल का हुआ एक साल का हुआ बालक मिन मिन आता है थाय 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 थपड़ी सुनाई जाती है उसका वंद हो जाता मोबाइल में सुनने लगते हैं और ये दो वर्ष का बालक क्या सुन रहा है दोस्तो वो सुन रहा है राई राई नरत आप देखे होगे मद्देपरेस का एक नरत है राई राज की नरत माना जाता है राई तो ये दो वर्ष का बालक क्या सुन रहा था राई सुन रहा था सुनने लगा तो इसका बिटामिन बीटू का जो आपका राइसानिक नाम होगा राइबो फिलेविन क्या हो जाएगा राइबो फिलेविन ठीक है तो बिटामिन बन बलक मिन मिन आता है तो उसकी मम्मी थाय थाय थपड़ी तो थाय मिन ठीक है बिटामिन बीटू बीटू में बिट्टू राई सुनता है तो राई बो फिलेविन अब बिट्टू कितने साल का हो गया है तो तीन साल का हो गया है अब बिट्टू ने सोचा कि यार मैंने बहुत मिनमिना लिया है और बहुत मैंने राई सुन लिया अब कुछ नया सीन हो जाए बिट्टू ने क्या सोचा त तो बी-3 का रासानिक नाम नियासिन क्या गया? नियासिन और नियासिन में वह वो क्या ongasij एक भी क्लिग bon शेन यी फिर टीन हर गी तो बी-3-2 ईह भाइगी बार्ट प grandmother's eog गार सब्सक्राइमें तो पेंट्ब्न की एक ऐने लगा, सवाइज दो करता है तो पेंटों का उपियोग कर रहा है पांच साल में बालग तो बिटामिन B5 का आप क्या हो जाएगा पेंटो थेनेक अमल बिटामिन B5 का रासानिक नाम पेंटो थेनेक अमल क्योंकि बालग 5 साल का हो गया है और अभी पेंटों का उपियोग कर रहा है पेंटो थेनेक अमल या आपने नाम सुना होगा मैच में और मैच में दो पारी होती है दो पारी होती है और बिट्टू हो गया है 6 साल का तो पारी में 6 मार रहा है बिट्टू क्या मार रहा है पारी में 6 मार रहा है मैच की पारी में और कितने साल का हो गया 6 साल का हो गया तो B6 का रासानिक नाम क्या ह SIX मार रहा है क्या मार रहा है मेच की पारी में SIX तो क्या हो जाएगा dużo Pyrridoxin ठीक है अब दोस्तो बिट्टू 6 साल से हो गया है 7 साल का अब 7 साल का हो गया है तो जब 7 साल का हो गया है तो किसी 7 की जरूरत है अब 7 की जरूरत है तो इसका बायो डाटा निकाला गया, क्या निकाला गया, बायो डाटा और जब बायो डाटा निकाला गया, तो इसकी साधी नहीं हो रही थी, बिट्टू बहुत कमजोर था, है ना, तो इसकी साधी नहीं हो रही थी, लेकिन इसे साथ चाहिए, तो B7 का राजसेंग नाम क्या होगा Biotin क्योंकि B7 7 के लिए इसे BIO है ना साथ चाहिए ता किसी के लिए तो इसका Biodata निकाल गया तो Biotin B7 का Biotin ठीक है अब दोस्तों इसकी साधी नहीं हो रही थी तो इसे क्या किया गया अब एकमजोड था तो इसे नौ साल का हुआ और इसे फल खिलाया गया क्या बहुत सारे फल खिलाया गया कि ताकि बिट्टू क्या हो जाए मौटा हो जाए तो इसने बहुत सारे फल खाए नौ साल में तो बिट्टामिन B9 का क्या हो जाएगा फॉले कंबल फॉले फल फल खिलाए तो फॉले कंबल ठीक है याद रख ले ना बिट् कितनी साली थी, ग्यारा साली थी, दोस्तो, इसकी साधी हुई नौ साल में फल खाकर, और ग्यारा साली थी इसकी, और इसके मित्र कितने थे, पता है आपको बारा मित्र थे, बारा मित्र थे, है ना, और साली कितनी थी, ग्यारा, तो B-11 की, जो रासानिक नाम होगा, वो क्या ह साली सिलिक अमल साली सिलिक अमल क्योंकि बी इलेवन यानि कि इसकी कितनी साली ती ग्यारा साली ती इलेवन साली ती तो साली सिलिक अमल ठीक है आपको याद हो गया होगा अब दोस्तों इसके मित्र कितने थे बारा मित्र थे अब बारा मित्र ने सोचा कि चलो बारा लोगों क 11 लोगों का तो यहाँ पर जुगाड है साधी हो जाएगी तो इन्हों अब आपको दोस्तों इमेज करना है आप कुछ नहीं करना है आके बंद कर लो बिट्टू एक साल का था कितने साल का था एक साल का था मिन मिन आता था तो इसकी मम्मी ने से थाई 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 थपड़ी थाई मिन है ना तो इसका रासानिक नाम क्या हो जाएगा थाई मिन अब बिट्टू कितने साल का हो गया दो साल का हो गया दोस्तों तो वो राई सुनने लगा मोबाइल में तो राई वो फिलोवें है ना और बिट्टू फिर इसके बाद हो गया तीन साल का दोस्तों कितने साल का हो गया तीन साल का तो इसने बोला कि अब सीन बदला जाए नया सीन आ ठिक है अब पंटू थेने को और फिर छह साल का हुआ बिट्टू जब तो यह यह 6 खेलने मारने लगा मैच खेलने लगा और पारी में 6 मानने लगा 6 तो पाईरी डॉकसिंद और जब बड़ा हुआ और साथ साल का हो गया तो इसे साथ की जरूरत थी तो इसका बायो डाटा निकला गया तो B7 का रासा निक नाम बायो टीन अब दोस्तों इसकी बायो डाटा तो निकल गया लेकिन क्या नहीं हो रही थी साधी नहीं हो रही थी तो बिट्टू को फल खिलाया गया नौ साल में इसकी साधी हुई फल खिला गया तो फॉलेक अमल बिटामिन बी नाइन का फॉलेक अमल और सबसे बड़ी बात क्या थी कि इसकी कितनी साली थी ग्यारा साली थी तो बी लेविन का साली सिलिक अमल है ना और मित्र कितने थे बारा मित्र थे दोस्तों तो बारा मित्रों ने क्या किया साइनो को बालमन, बालों को साइनाएन किया और चल दिये तो यह B12 का जो आपका रासा नेक नाम होगा साइनो को बालमन दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके, सेर करके, कमेंट में जरूर बताना कि sir मुझे पूरे के पूरे vitamin याद हो गए है अंगला vitamin जो दोस्तो अपना है vitamin C vitamin C यानि की C4 क्या होता है दोस्तो car car कैसी होनी चाहिए AC होनी चाहिए car AC होनी चाहिए तो vitamin C का रासानिक नाम क्या होगा S-carbic S-carbic मैंने बूचा आपसे कार बिक रही है आपने गोला S-carbic रही है या फिर AC कार बिक रही है कैसी AC कार बिक रही है तो vitamin C का रासानिक नाम S-carbic अमल हो जाएगा C4 car और car बिक रही है S-carbic अमल ठीक है याद हो रहा होगा दोस्तो अब दोस्तो आपको बताना vitamin D का रासानिक नाम अब vitamin D आप लोग सभी समझते है कि vitamin D से क्या मिलता है calcium मिलता है vitamin D से calcium मिलता है और calcium मिलता है तो इसका रासानिक नाम होगा calcium feral क्या हो जाएगा calcium feral और अंगला जो आपका vitamin है वो है vitamin E vitamin E इसका रासानिक नाम है दोस्तो टोको फिराल क्या है टोको फिराल है और एफ और क्या होता है एफ और होता है एलिफेंट एफ और एलिफेंट और एलिफेंट को टोको गे तो क्या हो जाएगा फैल हो जाएगा एलिफेंट फैल हो जाएगा और आपको चित्त कर देगा तो टो तो को मद टो को मद तो को मद एका हो फ дев खो किया है और एक और आपका बचातर धोस्तों में बेटामिन वी इन के डिके-क अब यह ग्यालिक हो रहता है वो हो yhtाइत वहुजद Annika कह व्होड में कुई नोन आपने एक प्रस्टन सुना होगा एक क्वेस्टन हमेशा पूछा जाता परिच्छा में कि बिटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है तो आपने बताया होगा कि रक्त का ठक्का नहीं जमता क्यों नहीं जमता क्योंकि इसका फिलो रोग जाता है क्या होता है इसका रुक जाता है तो बिटामिन के का रासाइने के नाम क्या होगा फिलो कुई नौन इसका फिलो रुक जाता है कम हो जाता है इसलिए रक्त का थक्का नहीं जमता तो फिलो कुई नौन बिटामिन के का रासाइने के नाम होगा आपको बताना है सबसे पहले आपको दो सेकंड में दूद और दही में कौन सा अमल पाया जाता है आपके दो सेकंड पूरे होते हो और आपका उत्तर हो जाता है दोस्तो लेक्टिक अमल लेक्टिक अमल अब एक चीज हमें बताना कि आप दूद और दही लेके आते हैं कि नहीं आते हैं कि आते हैं मतलब लेख तो लेकटिक अमल चित्र के माधने हमEZे अब दूद लेक आ रहा हो दाही लेक के आ रहा हो दूद लेक आते हैं दूद और लेक ते कमर रहूं ही अगर याद हो तो वीडियो को लाइक जरू कर अंगला देखते हैं दोस्तो मक्खन में कौन सा अमल पाया जाता है मक्खन में मक्खन में अमल बताना है आपने मक्खन देखा होगा दूद जब जम जाता है और दही बनता है और दही से हम मक्खन निकालते हैं तो मक्खन में कौन सा अमल पाया जाता है तब आपका बिलकुँ सही आज़ा होगा ब्यूटेरे कमल दोस्तों आपको पता होगा कि चेहरे की खुपसूरती बढ़ाने के लिए क्या लगाते हैं मक्खन लगाते हैं और जब आप मक्खन लगाओगे चेहरे में तो आप ब्यूटीफुल हो जाओगे ब्यूटीफुल है यानि की ब्यूटेरे तो मक्खन में कौन सामल होगा ब्यूटेरे कमल क्योंकि मक्खन क्या बना देता है ब्यूटी बना देता है ठीक है तो ब्यूटेरे कमल तब आपका बिलकोँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों मॉले कमल अब एक चीज बताना आप सेव खरीदने जाते हो सेव करीदने जाते हो कि मोल भाव करते हो कि नहीं करते हो करते हो अगर दुकानदार एक सो साट रुपया केलो बताता है मैं कौन सा अंबल पाय जाता है प्रश्न करमन्ग चार उत्र बताना ह Kenneth आपके दो lessosit होते हो आपका उत्तर हो जाता है दूस सिए टिक अब एक चीज बताना आपने घरों में देखा होगा कि आप फलों को और सिर्का को काई में रखतेच हो ए सी में रखतेच में तो फलों के stress और अस्रिका में कौन सा अमल पाये जाएगा AC टेक क्योंकि आप AC में रखते हो फ्रिज में रखते हो तो AC टेक अमल ठीक है फलों आपके stress और अस्रिका में AC टेक अमल आपको याद हो रहा होगा दोस्तों आपको याद नहीं करना है अपने आप याद होगा जो आपकी परिक्षा में पूछा जाएगा कि चीटी, बिच्चु और मदुमक्खी में कौन सा आमल पाया जाता है तो आपके दो सेकंड आपके लिए उतर बताने के लिए तब आपका बिलकुश और सेidée होगा जाएगा धोस्तो फारम कामल कौन सा आमल पाया जाता है फारम कामल यानि कि आप समझ गये होंगे कि खेत आप बोलते हैं किर्ष्टी फारम तो फारम मतलब आपने यहां बोला कि खेत और खेत में पता है चीची भी पाय जाती है बिच्चू भी पाए जाते हैं तो खेत याने की फार्म ठीक है यहाँ पर देखिए आप यह खेत है और खेत में आपको बिच्चू भी है और यहाँ पर खेत में मदू मक्की भी है तो मदू मक्की जो है खेत में हैं किरसी फार्म में हैं तो फार्म है तो इनमें कौन सामल पा के सोडा बनाओ तो सोड में कौन सामल पाए जाता है सोडा में आप आपने देखा होगा दोस्तों की कार में लोग सोडा लेके गुमते हैं, सोडा लेके गुमते हैं और आप बोलते हो कि सोडा बनाओ, सोडा ये देख रहा होगा आपको यहाँ पर सोडा लेका और एक कार में गुमते हैं तो कार्बोने कमल, सोडा में कौन सामल होता है कार्बोने कमल, क्योंकि सोडा लेकर कार में गुम टैनेक ठीक है टैनेक है ना चाय कप पीते हो मैं आपसे बोलूँ चाय कप पीते हो आप बोलेगी दैनेक तो टैनेक अब क्यों पीते हो तो आप बोलेगी टैनेक मिलता है उससे क्या मिलता है टैनेक तो टैनेक आपको याद रख लेना है एक तो दैनेक चाय पीते हो तो दैने पूसा पैना है जातया है तो आपका विल्कुल सही यांतर हो जाए जाता है अब बसा अलग होते हैं दोस्तो एक तो बुलते हैं हम दिल में बसा लिया वहला वसा अलग है और वसा जो होता है जैसे घी में पाये जाता है वसा है ना वो वसा अलग है तो आपको वसा में बताना है वसा में कौनसा अमल पाये जाता है तो आपको याद रख लेना है ओली ओली को दिल में वसा लिया ओली को ओली को दिल में वसा लिया तो वसा ऐसे याद रखने है ना ओली को दिल में वसा लिया तो वसा में कौन सा ओलिक ओलिक अमल है ठीक है इस प्रकार से याद रखने है ओलिक नीबू और मुसंबी में कौन सा अमल पाया जाता है बनाना है तो क्या करना होगा आपने कभी बनाया भी नहीं है तो नीबू और मुसंबी को रस बनाने की भी एक आपके पास ट्रिक होनी चाहिए जैसे हम ट्रिक से पढ़ रहे हैं तो आपको भी ट्रिक होनी चाहिए नीबू का रस और मुसंबी का रस तभी निकलेगा जब ना नीबू और मसंबी में कौनसा side trick नीबू और मसंबी का रस निकालने के लिए आपके पास होने चाहिए अंगोर में ने चाहिए चाहिया आपको न यह से अंगोर में पाय जाता है किसमे है अंगोर और इमिली में ठीक है याद रखने ना कौन सा टाटरी टाटरी याद रखने टाटरी होता है खट मिट्टा इमली भी खट मिट्टी होती है और अंगूर भी तो यह टाटरी बनती है इंसे टाटरी याद रखने इमली और अंगूर टाटरी ठीक है अंगला देखो दोस्तों ग्याहूं में कौन सा अ पाए जाता है, गिलू कोस पाए जाता है, गिलू कोस पाए जाता है, तो इसमें कौन सा अमल होगा, गिलू टैनेक अमल, गिलू से गिलू कोस और टैनेक से टोनेक, गिलू कोस का टोनेक आपको देना चाहिए, ठीक है, तो गेहू में गिलू टैनेक अमल पाए जाता है, याद खाते तो होंगे लेकिन आपके गले में फस जाता होगा काई में गले में तो गन्ना में कौन सामल होगा जब गले में फस रहा है तो गिलाई कोईन आपने कोईन देकर गन्ना खरीदा कोईन देकर गन्ना खरीदा लेकिन काई में फस गया गले में फस गया तो गिलाई कोईन ग आपको खाना नहीं है क्योंकि गले में फस जाएगा आपको इसका जूस पीना है तो गिलाई कोईन गन्य में अमल पाया जाता है इस प्रिकार से आपको याद रखना है अब दोस्तों आपको बताना है मूत्र में कौन सा अमल पाया जाता है ओलेक कार्बोनिक यूरेक या फिर औक जेनेक तो प्रश्निक किरमांग का आपका तेरा है आपको अमल बताना है तो सभी को पता है यूरिया पर आ जाता है यूरेक अमल पाये जाता है ठीक है बिल्कुल सरल है आसान है डीनम अमल पाये जाता है घास पत्तों में कौन सा अमल पाये जाता है तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा बैंजोइक क्या है बैंजोइक क्या हो जाएगा बैंचो बैंचो है ठीक है बैंजोइक խागड़ाई क्या χोको कि कितने खिलारी हैं अगर आपसे बनता है तो तब आपका right answer हो जाएगा दूस्तो 9 कितने खिलारी होते हैं 9 खिलारी होते हैं अब एक बात बताना कि अगर आपकी ball क्या चली जाए 9 चली जाए 9 9 चली जाए तो आपका base बिगड़ जाता है और आप बहुत कुछ खो देते हो क्योंकि अब क्या मिलनी है फ्री हٹ मिलना है और फ्री हٹ में छका भी लग सकता है तो आपकी बॉल अगर नो चली गई तो आपका बेस बिगड़ जाएगा और आप बहुत कुछ खो देगो तो बेस बॉल में कितने खिलारी हो जाएंगे 9 खिलारी और खोद होगे तो खोको में भी 9 खिलारी हो जाएंगे ठीक है इस प्रकार से आपको याद रख लेना इसलिए 9 बॉल नहीं पहेकना है 9 बॉल नहीं पहेकना है 9 से 9 है ना बेसबॉल और खोको ठीक है कितने खिलाडी नो खिलाडी ठीक है याद हो गया अब देखते हैं दोस्तो बाटर पूलो कबड़ी और नेट वाल में कितने खिलाडी होते हैं तब आपका right answer हो जाएगा दोस्तो साथ खिलाड़ी होते हैं कितने खिलाड़ी होते हैं साथ खिलाड़ी अब देखो कैसे याद रखते हैं दोस्तो अगर आप कहीं पर भी बाटर नदी में बाटर है तो आप क्या अकेले जाओगे नहीं जाओगे ना साथ में लेके जाओगे किसी को तो बाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होंगे साथ क्योंकि बाटर में हम घुसेंगे तो साथ में लेके जाएंगे कबड़ी खेलोगे तो साथ में और भी खिलाड़ी होंगे कबड़ी खेलोगे तो साथ में और भी खिलाड़ी होंगे तो कबड़ी में कितने साथ नेट का आपको जिंदिगी बर साथ चाहिए बिना नेट के आपको कुछ नहीं चला तो नेट वाल में कितने खिलाडी, साथ खिलाडी, याद रख लेना, नेट वाल, आया आपसे पूछा, नेट वाल में कितने खिलाडी, आपने सोचा कि नेट आया, सन्य ट्रिक बनाई थी नेट, नेट का साथ तो जिंदिगी बर चाहिए, यानि कि साथ चाहिए, तो साथ खि लाड़ी तो बाटर पूलों में साथ खिलाड़ी कबड़ी में साथ खिलाड़ी और नेट वाल में साथ खिलाड़ी ठीक है अगर याद हो रहा है तो लाइक जरूर करें और भी ट्रिक देखने का प्रयास करें अब दोस्तो आपको बताना है वास्केट वाल में कितने खिलाड वास्केट में कितनी बाल बनेंगी पांच बाल ही रख सकते हैं वास्केट छोटा है तो वास्केट बाल में कितनी होगी पांच खिलाडी अब याद रख लेना आप वास्केट लेके जाएंगे तो उसमें कितनी बाल रखके आना पांच बाल के बल पॉंच ही बनेंगी तो वा कि तोलो में कितने खिलाडी सबसे पहले तो रख लिए ना कि पोल में चार दो ओ आपके अक्षर आते हैं और दो मात्राइन आती है aktuell मिलाकर कि इसे हुब में चारट llama कि भाप को देखते ही बता देंगे ये तो तो पोलो में कितने खिलाड़ी हो जाएंगे, चार खिलाड़ी हो जाएंगे, चारों की पोल खोल देना है हमें, ठीक है, तो पोलो में चार खिलाड़ी, अंगला है दोस्तो बॉली बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, बॉली बॉल, अब बॉली बॉल को बॉलिंग बॉल कर जिसमें छक्के पढ़ते जाएं और आप बॉलिंग के लिए बॉल दोगे तो बॉली बॉल में कितने खिलाड़ी हो जाएंगे 6 खिलाड़ी हो जाएंगे क्योंकि आप बॉलिंग बॉलिंग के लिए बॉल दोगे किसे जिसमें छक्के ना पढ़ें तो 6 खिलाड़ी ठीक है ब दो तीन चार पांच छे तो छे छे खिलाड़ी होते हैं वाली वाल में ठीक है याद रखना है अंगला देखो टैनेस लांट टैनेस और टेविल टैनेस दोस्तों यह बताना है कितने खिलाड़ी होते हैं इसमें आप लोग दोस्तों टैनिस की बॉल लेते आगे होंगे टैनिस क्रिकेट पिरती होगी था खेलते हैं आप लोग टैनिस की क्या खेलते हैं वाल खेलते हैं तो टैनिस की बॉल लेकर के आओगे तो एक या दो लेकर आओगे दस तो नहीं लेकर के आओगे एक या दो लेकर के आएंगे बस सर hear घ्रॉजाएगा इतने में खेल लेँगे तो tennis, land tennis और table tennis एक या दो खिलारी होते हैं अब tennis जहाँ भी आएगा तो आप tennis की कितनी ball लेकर के आओगे एक या दो ठीक है एक या दो ball लेकर के आएगे तो tennis जहाँ भी आपका आता है तो वहाँ एक या दो खिलाड़ी होते हैं ऐसे आपको याद रखना है अंगला question बताना है दोस्तों आपको hockey, football और cricket में कितने खिलाड़ी होते हैं cricket तो सभी लोग मेरे दोस्त खेलते होंगे सभी लोग खेलते हैं cricket, comment में बता दिना है ना, तो आपको पता है कि इसमें होते हैं cricket, football और hockey में 11 खिलाड़ी होते हैं अब देखो 11 को कैसे याद करना है cricket को तो सभी को पता है कि 11 खिलाड़ी होते हैं ठीक है, दो और ऐसे खेल है, football और hockey होकी, यह है दोस्तो होकी, होकी में एक और एक, एक और एक कितना हो जाता है, डंडा है, एक डंडा खिंचतो और एक और खिंचतो तो बोले 11 हो गए बैट भी इसी प्रकार से है, cricket का, एक एक तो 11 हो गए और football में भी आप क्या से खेलते हो, यह पाउँ से खेलते हो फुटवाल में भी आप क्या करते हो, पाउँ से खेलते हो, तो पाउँ एक और एक, ठीक है, तो 11, फुटवाल, होकी और क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होंगे, ग्यारा खिलाड़ी होंगे, ठीक है, अब 11 नम्मर की बसते जाना है हमें, अंगला देखते हैं दोस्तों, ब बॉक्सिंग में कितने खिलाड़ी होते हैं, तेन, एक, चार, या फिर दो, बॉक्सिंग, आप कहते हैं कि एक मुक्का मारेंगे, क्या बोलते हैं, गुस्सा मत दिलाना नहीं तो एक मुक्का मारेंगे, इसलिए बोलते हैं, तो बॉक्सिंग में कितने होंगे खिलाड़ी, एक खिलाडी यानि कि जो आपका बी नम्मर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है अंगला है दोस्तों यह है आप मुक्का मानने के लिए तैयार रहते हो अपने मित्रों के लिए गुस्टा मत दिला नहीं तो एक मुक्का मारेंगे है ना अब रगभी फुटवाल में कितने खिलाड़ी होते हैं जो सो रगभी बताना है आपको जल्दी से बताएं तो आपका बिल्कुस सही आंसर होगा कितने के लिए इता हिए 15 खिलाड़ी होते हैं रखभी फुटवाल में होते हैं दोस्तों 15 रगभी से क्या वणınaगा रवी रवी को 2 ₕ आपका मित्र है जो कितन हो जाएंगे 15 सबसे जादा होते रगभी फुटवाल में ठीक है तो याद रख लेना अंगला है दोस्तों आपका इस्नूखर में कितने खिलाड़ी होते हैं तब आपका बिलकुश आंसर होता है एक खिलाड़ी होते हैं इस स्क्राइक को ने लग रहा झाय को कि इस परिकार से हम यतke कर लिया है ना कि पोलो में चार खिलारी होते हैं और जब पोलो हम लिखते हैं तो दो मात्राएं और दो अक्षरा आते हैं तो हो जाते चार और पोल चारों की पोल खुल गई इस प्रकार से हम याद कर लेते हैं फोटवाल में लापपाउं से खेलते हैं तो ग्यारा नंबर की बस्ते यानि की ग्यारा होते हैं किरकेट में बैट यह है तो एक एक बैट है ना एक बताता है एक तो ग्यारा नमबर आपका हो जाएगा यहां से होकी में भी आपके ग्यारा हो जाएगे इसनूकर में नौकर आ रहा है मतलब नौकर एक रखना है हमें ठीक है कबड़ी में कि 7 9 2 2 सके अब आपका बिलकुछ सेастर हो जाएगा मीजह घ MINU1C MUSIC क देश्कास आपके ने새 घ्रुजच सुनों दोस्तों मेरे ब्लीवी ने कहा कि आज हम चावल टमाटर बना रहे हैं मैंने कहा ठीक है तो फेर मैंने कहा कि क्या बना रहे हैं तो चावल टमाटर बना रहे हैं फिर साम को बोला तो क्या बना रहे हैं मैंने कहा 24 गंटे चावल टमाटर क्या लगा रखा है तो चावल टमाटर चावल टमाटर एक क्या लगा रहा है 24 गंटे तो चावल टमाटर का गुड़ सूतर कितना होगा 24 ठीक है क्या बन रहा है 24 गंटे चावल टमाटर बन रहा है ठीक है तो 24 आपका उत्तर बिलकोँ सही हो जाएगा अंगला देखो आम और चुहे का गुड़ सूतर आम और चुहे का गुड़ सूतर कितना होता है 49, 40, 42 या फिर 41 तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो 40, कितना होता है 40 ठीक है अब दोस्तो आप एक चीज बताना आम कितने रोपय किलो होते हैं लगभग 40 रोपय किलो होते हैं और आप एक किलो आम 40 रोपय के खरीद कर लाए और घर पर आके रखा और चुहा जो आपको देख रहा है ये पूरा आम आपके खा गया ठीक है तो आप कितने रोपय के लाएते 40 रोपय के लाएते और आम खा गया चुहा कितने रोपे के 40 रोपे के तो आम का गुड़ सूतर भी 40 हो गया और आम 40 के खाए तो चुहे का गुड़ सूतर भी कितना हो गया 40 हो गया अब आपको याद भी हो गया कि आम का गुड़ सूतर 40 तो चुहे का गुड़ सूतर भी 40 ही होगा क्योंकि आम तो चुहा खा गया चीक है इसलिए आपको याद करना है बिल्ली, सेर और टाइगर में गुरसूतर होते हैं अब दोस्तों आपने देखे होंगे बिल्ली, सेर और टाइगर यह सब एक ही प्रजात्ती के प्रानी हैं अब इनके गुरसूतर कितने होते हैं तब आपका बिल्ल को सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अड़-तीस कितने होते हैं अड़-तीस अब जब आप अड़-तीस लिखते हो तो आप बोलते ना कि टाइगर क्या हो जाता है अड़ जाता है, सेर भी अड़ जाता है बिल्ली भी आपने देखी होगी अड़ जाती है जब बिल्ली अड़ जाए तो किसी की दम नहीं होती कि बिल्ली के साइड जाएं है ना तो बिल्ली भी अड़ जाता है सेर भी अड़ जाता है तो अड़ से क्या बनेगा अड़ तीस ठीक है तो बिल्ली सेर औ टाइगार अल जाते हैं इसलिए इनके गुड़ सूतर कितने है अल तीस ठीक है अब देखते हैं हाती में कितने गुड़ सूतर है हाती में आपको बताना कितने गुड़ सूतर है अगर आपसे बनता है तो कमेंट में जरूर लिखते जाए वीडियो को लाइक जरूर आपको करना है दोस्तो आती में जो गुरुट सीत्र होते हैं वो कितने होते हैं 56 होते हैं अब आपने 56 इंच का सीना सुना होगा दोस्तो अब जिसका 56 इंच का सीना होगा उसका सरीर भी कैसा होगा हाती जैसा होगा हम बोलते ना कि हाती जैसा सरीर लगाए हो और आप में कोई तागत नहीं है तो जिसका 56 इंच का सीना होगा उसका सरीर भी हाती जैसा होगा या फिर जो हाती जैसा होगा उसका सीना 56 इंच होगा ठीक है तो 56 इंच 56 गुड़ सूतर होते हैं हाती में ऐसा आपको याद करना है अंगला देखो दोस्तों मच्छ मच्छर सभी लोगों नहीं देखे होंगे, मच्छर. तब आपका बिल्कुछ सही आंसर हो जाएगा 6, यहाँ पर आरा ना 6, मच्छर. तो 6 आरा यहाँ पर, तो मच्छर में 6 गुर्षूत्र होते हैं, कितने होते हैं? 6. यह चीज याद रखनी ना इस मच्छर में कितने गुड़ सूत्र हैं छे गुड़ सूत्र ठेक हैं मख्छी में कितने गुड़ सूत्र होते हैं दोस्तों मख्छी आपके घर में मख्छी रहती होंगी आप बहुत सपाई करते फिर भी मख्छी रह जाती हैं एक दो मख्छी तो रहे ही जाती है, आप कितना सपाई करो, कितनी दबाई डालो, एक दो मक्खी तो रहे जाती है, तो मक्खी का जो गुड़ सूतर होगा, वो कितना होगा, एक दो यहने की बारा, ठीक है, एक दो मक्खी रहे जाती है, इसको ऐसे यात करना है, अंगला है दोस्तों मक्का में बीसक बुट्टे खा जाएंगे तो मक्का में गुड़सूत्र होते हैं कितने 20 होते हैं 20 अब आप 20 बुट्टे जरूर खा जाएंगे अगर आपको बुट्टे मिल जाए ना तो 20 बुट्टे खा जाएंगे तो बुट्टे यानि कि मक्का मक्का का बुट्टा और इसमें गु बार कई बार पूचा जाता है 23 जोड़े होते हैं 23 जोड़े मतलब कितने हो जाएंगे तो आपने बिलकुर सही आंसर बता है बार केला उसको भूप लगती है तो इसको केला चाहिए और केले के लिए और जाता है क्या हो जाता है Bundes L.A. तो चिपाजी और आलू यहाँ पर चित्र में देखो यह चिपाजी है औरे चिंपाजी भी आलू खाना है इसको एड गया है कि हमें तो आलू ही कहाना है कौून चिंपाजी अड गया है कि आलू खाना है अड गया है तो 48 ठीके औरे 48 साल का चिंपा है ठीके ए लगबग 48 आलू खहा जाएगा, कितने खा जाएगा 48, तो 48 आलू खहा जाएगा चिमपा 48 साल का, ठीक है, औरी ओड़ा गया है आलू खाने के लिए तो इस परकार से आपका उत्र हो जाएगा 48 चिमपा जी और आलू का गुड़िसूतर कितना होगा 48 ठीक है अब देखें दोस्तों घोड़ा का घोड़ा का जो घोड़ा में जो घोड़सूत्र होते हैं वो कितने होते हैं घोड़े में बताना है आपको कितने घोड़सूत्र होते हैं घोड़े में है ना घोड़ा एक दिन में कितने किलूमीटर दोड़ता है 64 किलूमीटर आपको याद रख ले ना 64 ठीक है Next लेखते हैं कबूतर में गुर्ण सूतर होते हैं कितने होते हैं कबूतर में गुर्ण सूतर प्रशने किर्मांक 11 का उत्र बताना है तो आपका बिल्कुश सही आंसर हो जाएगा दोस्तो असी साल है ना असी कितने गुण सूतर होते हैं क्यूंकि आयव जिकल के जो असी साल के बुड़े हैं वो भी ये गाना गाते हैं कबुतर जा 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 आपने नाम सुने होगे ना तो असी साल का बुड़ा भी क्या गाता है कबूतर जा जा वाला गाना गाता है तो कबूतर में कितने गुड़ सूतर होते हैं 80 क्योंकि 80 साल का बुड़ा भी गाना गाता है कबूतर जा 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 इस प्रकार से आत करते जाना ठीक है ये देखो कसरत कर रहे हैं 80 साल के बुड़े प्याज और कंगारू में गुड़सूतर होते हैं कितने होते हैं बारा का उत्रा में बताना है प्याज और गुड़सूतर कंगारू में कितने होते हैं तो आपका बिल्कुर सही आंसर हो जाएगा प्याज यानि की सोला है ना शोला आपका बिल्कुर सही हो जाएगा तो याद रख ले ना प्याज और कंगारू में कितने गुड़ सूतर होते हैं सोला गुड़ सूतर होते हैं प्याज को ऐसे कर दो अगर प्यार प्यार हो जाएगा इस प्रकार से तो प्यार आजकल के जो लड़का होते हैं वो 16 साल में भी प्यार करने लगते हैं और बार-बार कंगा फेड़ते हैं अपने बालों पर ठीक है तो कंगा से कंगारू कंगारू भी 16 साल ठीक है यानि कि 16 गुड़ सूतर होते हैं कंगारू में और प्याज में भी 16 गुड़ सू 20 या फिर 27 तो आपका बिलकुत सही आंसर होगा कितने होते हैं 26 होते हैं आप अगर बरसात के समय में चाहो तो 26 में ड़क को ढख सकते हो भक मैं डख 26 में डख को ढख सकते हो तो मेंडक में गुर्ण सूत्र कितने होते हैं 26 है ना गाजर में गुर्ण सूत्र होते हैं दोस्तों गाजर गाजर में कितने होते हैं तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा 18 और आप अगर गाजर का क्या खाते हो गाजर का जूस पीते हो जूस तो आप भी कितने साल के हो जाओगा अब दोस्तों आपको बताना है गाजर में गुर्ण सूत्र होते हैं कितने गुर्ण सूत्र होते हैं अपने गाजर देखी होगी तो आपका बिलकुँ सही आंसर होगा 18 कितने गुर्षूत्र होते हैं 18 गुर्षूत्र होते हैं अगर आप गाजर का जूस पीते हो तो आप चाहिए 60 बर्स के हो कितने बर्स के हो जाओगे 18 बर्स के हो जाओगे चित्र में देखो यह सबी क्या करते हैं गाजर का जूस पीते हैं और ये कितने बर्स के लग रहा है आपको 18 वर्स जैसे लग रहा है ठीक है तो ये गाजर का जूस पीते हैं तो 18 वर्स के हो जाते हैं तो गाजर के में जो गुर्ण सूतर होते हैं वो कितने होते हैं 18 इस प्रिकार से आपको याद रखना है अंगला आपका सरीर भी भालू जैसा हो गया तो आप चोहत्तर साल के लगने लगोगे है ना जिसका सरीर भालू जैसा हो गया है वो चोहत्तर साल का लगेगा या चोहत्तर चीके तो याद रख लेना है आपको आपका सरीर आपने देखा होगा कि 18 साल का है एक व्यक्ति लेकिन उसका सरीर भालू जैसा हो गया तो वो कितने साल का लगने लगा चोहतर साल का तो चोहतर होते भालू में गुड़ सूतर अंगला है दोस्तो ग्याहूं में गुड़ सूतर होते हैं कितने होते ग्याहूं आप लोग देखते होंगे आपके खेत में ग्याहूं बोई होते हैं ठीक है और ग्याहूं आपने देखे होंगे तो कितने गोड़ सूतर होते हैं, 42 गोड़ सूतर होते हैं, एक बार मेरे दोस्त के खेत में ग्याहूं बोय थे और ग्याहूं में आग लग गई, मैंने उससे पूछा कि आपके कितने खेत में, कितने एकड़ खेत में आग लग गई, तो उसने कहा कि 42 एकड़, कितने 42 होते हैं 42 ठीक है इस प्रकार से याद रखना है अब दोस्तों आपको बताना है खर्गोस में गुड़सूत्र होते हैं तो कितने होते हैं दोस्तों गाउं में खर्गोस को बोला जाता है खरा क्या बोलते हैं खरा ठीक है अब देखना खरा वही उत्रेगा खरा वही उत्रेगा رेस में, खरा वही उतरेगा, जो अपने 4-4 पाउं से दोड़ेगा, वही खरा उतरेगा, और खरा को खरगोस कहा जाता तो गुरसूत्र कितना होगा, चबाली खर्गोस का गुरसूत्र चबाली दूस्तों, गाए, गाए का जो बैग गियने के नाम में वो क्या है? बॉस इंडिकस अब आपको याद कैसी रखना है आपको पता है इंडिया की बॉस कौन है गाय गाय इंडिया की बॉस है तो गाय का बैग गयाने की नाम क्या होगा बॉस इंडिकस ठीक है आपको याद रखने ना यह गाय और इंडिया की बॉस है तो आपसे पूछा जाएगा कि गाय का बेग ग्यानेक नाम क्या है? तो आपको याद रखेocaने की गाय तो वास आंडिकस ठीक है? याद हुआ? नहीं हुआ? तो लाइक करें ठीक है? कुत्ता का बताना है दोस्तों तो आपने देखा होगा कि आज कल कुत्ते भी क्या बन जाते हैं? family के member बन जाते हैं बोलते हैं लोग बोलते हैं कि यह मेरा family dog है है ना इसलिए तो कुता का बैग ज्याने के नाम क्या हो गया canis family years है ना canis family years यह मेरा family years dog है देखें कैसे family years dog आपको चितर में देख रहा होगा family years dog तो आप से पूछा जाएगा ठीक है कि जो कुता है इसका बैग ज्याने के नाम क्या है तो family years dog ठीक है family years ऐसे याद करना है अंगला है दोस्तों बिल्ली का बैग गयाने के नाम क्या है तो आपने देखा होगा आपके घरों में बिल्लियां फैली रहती हैं घरों में तो फैली रहती हैं तो फैलेस डॉमेस्टिका नहीं घरेलू है तो घरों में फैली रहती हैं तो फैलेस तो बिल्ल तो य्यां ठैखती है और विधें दोस्तो तो मखी का बताना है आपको मखे k our मुअ कना मिलेगा कही न जल कुछ कुछ मलेगा तो मकः क्या लगाए बीठी लिठा मख्या लगा देती है तो अब आप कोई पूंचे बाए गर में बहुत सपाय करते हैं लेकिन अगर मख्याً लगा देती है ठिकए हां अगला है दोस्तों घोडा का वे Tuesday yes नाम तो घोड़ा आप देख रहा है चित्र में बहुत सारे घोड़ा हैं अब आप बोलोगी सर मैंने एक बस बोला था मैंने एक बस बोला था गोड़ा लाने को लेकिन आपने तो बहुत सारे घोड़े ला दिये तो घोड़े का बैग गयाने के नाम क्या होगा एक बस कैवेस हैं तो बहुस्त सरे लिए घ्याने के नाम है कंरे याद रख लेक्टका और उंटका तो आपटो कैमेल बोलते हैं तो उंटका यह ना तो यह यह अंग्ला देख लेते हैं मैं जो सब्हूंजंजत पी किस नहीं देखा मेंडग सभी ने देखा होगा मेंडग क्या करता है टरर टर करता है कब रहन को रहन मतलब रात्री को रात्री को करता है तो राना राना टर्गिना टरर टरर करता है इसलिए टर्गिना राना टर्गिना इसका क्या हो जाएगा बैग्यानिक नाम हो जाएगा भूलना मत ठीक है और वीडियो को लाइक चरूर कर देना दोस्तों बाग का बताना है आपको बाग जो अपना राष्टिय पसू है बाग इसका बताना है क्या हो जाएगा बाग तो बाग को हम क्या वोलते हैं टाइगर टाइगर बोलते तो सीधा सा है पैंत्रा टाइगरेस इसका बेग्यानिक नाम क्या है आपसे पूंचा जाएगा तो आप बता देना मनुस्त का homo sapiens हम बोलते थे कि जो ग्यानी defects प्रसमें पड़ते ग्यानी defect के हैं तो मनुस्त का बहुआ ने गर Об Ms.B甲 तो भैस का जो बैग्यानेक नाम है वो क्या है? तो बोबालस, बोबालस, बोबालस. अब यहाँ पर आप चित्र में देखो एक गंदे-पानी में भैस क्या है. लोरी हुए है और जब गंदे पानी से निकलेगी तो इसके जो सरीर है उससे बू आने लगेगी बू तो इससे क्या कहेंगे? बॉबालस, बॉबालस ऐसे ही जो बहस है गर्मियों के दिन में इसको गर्मी बहुत लगती है तो इक गंदे पानी में भी रोड़ जाती है तो और लोरी रहती है तो सरीर से बुव आने लगती है तो भैस को बोबालस ऐसे याद करना है भैस केई धिक है अंगला है धुस्थो हाथी ऐसी हाथी आपने देखा होगा हाथी मेरा साथी तो हाथी को क्या बोलते है ऐली फेंट तो एफिलास इंडिका F.E. Loss Indica ठीक है? Loss नहीं करना हमें हाती को इंडिया से F.E. Loss Indica हाती का बैग्यानिक नाम है याद करना है सबी लोगों को मक्का देखें दोस्तों मक्का सबी लोग खाते होंगे अगर मक्के के भुंटे मिल जाएं तो आप लोग बड़े मोज से खाते हो की नहीं खाते हो तो मक्का जियो मोज से मक्का के भुंटे खाओ और जियो मोज से ये मक्के के भुंटे हैं सबी लोग खा ले ना मक्के के भुंटे खाओ और जियो मोज से तो मक्का का बैग्यानिक नाम जियो मेज ठीक है जियो मेज अंगला बाजरा बाजरा आपने नाम सुनाओगा एक फसल का नाम है दोस्तों बाजरा तो बाजरा आप देखें चित्र में इसकी जो नौक है इसका जो भुट्टा है उसकी नौक देखो पैनी पैनी देख रही पैनी पैनी देख रही की नहीं य किस की पैनी रहती हैं नौक किसी की वाज़ा की ठीक है है वाज़रा है ना कहा नहीं मिलता बजार में नहीं मिलता बाज़रा ये अमेरिका कि बजार में मिलता अमेरीको नम ठीक है अब दोस्तों हमने आपने टमाटर पढ़ना है टमाटर यहाँ पर कहले है टमार टमाटर अच्छा एक बात बताना आप टमाटर लाइक करते हो की नहीं करते हो सभी लोग करते हो है ना तो टमाटर को लाइक करना है तो लाइक को प्रेसिकन एसकू लेंटम है ना लाइक को प्रेसिकन एसकू लें कोई लाया है घर में और अगर सड़ी नकर जाएं तो बनते हैं like को है तॉ लाइक को आपको like करना है कि लाइक लाइक को पर प्रचें अगला है दोस्तों अधरक को क्या थे ginger बोलते हैं इंग्रिस में जिंजर तो सीधा सा तो है जिंजी बर offer और वह ठंड की दिनों में आप पलोंगे लेंगी और रॉपसी आपको अदरक वाली चाय लेकर कर आओ ऑफिस में जिंजर वाली जिंजर क्या और लो टो अधरी डाउ-टार डाकस केरोटा केरोटा केरेट से केरोटा ठीक है गाजर का बैग्यानिक नाम डाकस केरोटा अब तो इसमें कोई याद नहीं रखना ना केरोटा सीधा तो है अंगला देखते हैं मूली मूली का बैग्यानिक नाम क्या है दोस्तो रेफेनस सेटाइबिस क्या है रेफेनस सेटा लेकिन एक बात और है मूली जब खाते Oli то क्या बनती है गैस बनती है बनती है कि नहीं गैस बनती है और जब गैस निकलती है तो सभी भी दखें चलाओ फें चलाओ तभी सेटल होते हैं या तो फें रे जब चलाओ तो गोली का prophets क्वेंश सेट इस प्रकार से कुछ लोग फैने भी होते हैं मूली के बहुत खाते हैं हैं इसे याद करना हैत इस्धे का बताना है दोस्ते अपको सेब का क्या है से खाते हैं कुछ लोग बोलते सेब अगर आप खाते हो तो इसका मेल निकाल देना पहला क्या निकाल देना मेल तो आपको याद करना है कई के लिए मसल्स बनाने के लिए सेब खाओ तो मसल्स यानि की मेलास पव्मिया या फिर मेल निकार देना सेब का मेल निकार देना फिर खा लेना ठीक है तो अपन धोते ना मैल निकार देते इसका तो मैलस पव्मिया सेप को क्या मोलते मैलस पव्मिया याद रख लेना याद हो रहा हो तो लाइक जरू कर देना दोस्तों अब आप से पूछा जाएगा हल्दी का बैग्यानिक नाम क्या है हल्दी सभी लोग खाते हैं हल्दी रोज खाते हैं है ना बोलते हैं कुरकुर मत कर हल्दी वाला दूद पी ले बोलते हैं तो कुरकोमा और लॉंगा है ना बोलते हैं कि लॉंग दबाले थोड़ी सी और बोलते हैं आपने देखा होगा कि एक लॉंग दबाले मुह में जैसे कुरकुर नहीं होगा खासी नहीं चलेगी तो हल्दी का ब खेती को बोलता जाता है BT culture क्या बोलता है BT culture तो इसका बैग गयने के नाम भी क्या होगा BTS Electron की कुछ किसने की थी दो सेकंड है आपके पास उत्तर आपको बताना है तो आपका बिलकुछ सही आंसर हो जाएगा दोस्तो जे जे थामशंसDY ने की थी जे जे थामशंस ने अब एक चीज यहां पर आ जाओ थोड़ा सा इलेक्ट्रोनिक मतलब यहां पर देखो इलेक्ट्रोन से आपको क्या समझ में आता थोड़ी सी फीलिंग होगी होगी इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रिक और यहां पर आपको इलेक्ट्रिक वायर दिख रहा है, इस बच्चे ने क्या किया, इस इलेक्ट्रिक वायर को पकड़ दिया, और इसकी सांसे थम गई, इसकी सांसे थम गई, तो इलेक्ट् थामसंस बिलकुछ सही हो जाएगा ठीक है याद रख लेना है आपको इलेक्टरान की खोच किस ने की थी थामसंस ने की थी ठीक है याद हो रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रू करें अंगला देखते हैं दोस्तो किलोरीन की किलोरीन किलोरीन से क्या हो जाएगा आपका किलो बन रहा है यहाँ पर किलो पचास किलो किलो रीन अब आपको हिंट दे दी मैंने आप जल्दी से बता है दो सेकंड में तब आपका बिल्कुश सही आंसर होगा दोस्तो सीले सीले है ना अब यहाँ पर देखो जरा मैं बोलूँ आप मेरे पास आए कि सर मुझे पचास किलो सक्कर दे दो मैंने बोला मैंने पचास किलो सक्कर तॉल दी है अब बोरी को सीले और ले जा कितने किलो, किलो से क्या हो जाएगा, किलोरीन, किलो से, किलोरीन और सीले है ना, मैंने 50 किलो, 50 किलो, बोरी में सक्कर भर दी है, सीले और ले जा, सीले और ले जा, तो किलोरीन की खोज, सीले, याद रख ले ना, किलो, किलो से किलो सक्कर याद आ जानी चाहिए आपको, ठीक ह अंगला आपका है बारूद की कोज किसने की थी आप बोलते हो सर बारूद लगी है सिर्फ चिंगारी की देर है वो ही है यह यह बारूद बारूद की कोज किसने की थी आपको बतानी है किसने की थी दो सिकंड है आपके पास तब आपका राइट आंस रो जाएगा दोस्तो रोजर बेकन किसने कीती रोजर बेकन ने यहाँ पर देखो यह जो बारूध है यह रोज बेकना है रोज बेकना है मैं आपसे पूछूँगा बारूध कब बेकना है आप बोलोगे रोज बेकना है तो बारूध की कोज रोज ब करना है मलेरिया की चिकिस्टा की खोच किस ने की थी मलेरिया मलेरिया सबी लोगों को होता है है ना मच्छर कारते हैं तो मलेरिया हो जाता है एडीज मच्छर है ना तो बताना है दो सेकंड में आपको तब आपका बिल्कुश सही आंसर हो जाएगा दोस्तो रोनेल्ड रॉस मलेरिया की खोच किस ने की थी रोनेल्ड रॉस ने अब आपको गर मलेरिया हो जाए भगवान न करे तो आप क्या करोगे रोने लगोगे और आपको कुछ भी रॉस नहीं आएगा ना खाना रॉस कौन करेंगे रोनेल्ड रॉस कौन करेंगे रोनेल्ड रॉस क्योंकि मलेरिया हो गया तो रोनेल्ड लगोगे और कुछ भी रॉस नहीं आएगा तो रोनेल्ड रॉस दोस्तों याद हुगा कि नहीं हुगा ठीक है रोनेल्ड रॉस आपको याद हो गया होगा दोस्तों बताना बच्चन साव है और पोलियो की बैक्सिन की खोच किसने की यह चीज हमें बतानी है तो आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा अब हो जाएगा दूस्तों सालक क्या हो जाएगा सालक से क्या बनेगा साक साक सब्जी है ना साक सब्जी पहले क्या करते थे इस पिरकार से पिला देती थे, बोलो आ करो और पिला दी, अब हमें साक सबजी में खाना है, काई में खाना है, साक सबजी बोले सर अब हम पियेंगे नहीं, अब तो हम साक सबजी में खाएंगे, क्या पोलियो, तो पोलियो की खोज सालक ने की थी, अब हम पियेंगे नहीं, हमें काई में ख है रोग है ना तो टीवी की चिकिस्सा की कोच किस ने की थी दो सेकंड दिये जाते हैं आपको तो आपका बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तो रावट कोच रावट कोच ने की थी टीवी की चिकिस्सा की कोच आपने बिल्कु सही आंसर बताया यहाँ पर देखो अब कोच से आपको याद नहीं आया कि सराज कर रेलवे में स्मार्ट कोच लगने लगे हैं जहाँ पर टीवी भी उपलब्द है क्या लगने लगे स्मार्ट कोच यहाँ पर देखो यह स्मार्ट कोच है यहाँ पर टीवी भी साव उपलब्द है तो टीवी की जो बैक्सीन है इसकी coach कौन करेगा coach ही होगा ना कोई coach तो रावट coach इस प्रकार से आद कर ले ना ठीक है TV की चिकिस्ता की coach की थी किसने रावट coach ने अब TV coach में भी लगने वर लगे हैं railway coach में तो इस प्रकार से आद करना है अंगला देखो type hide की जो जीवानों है इसकी coach किसने की थी type hide मौती जरा बोल देते इसको मौती जरा आपको कभी हुआ हो है ना या किसी को हुआ हो आपको पता होगा तो जद्दी से बताएं दो सेकंड दिये जाते आपको तब आपका बिल्कु सही आंतर हो जाएगा दोस्तों रो बर्थ टाइफाइट के जीवानों की coach किसने की थी रो बर्थ ने की थी अब यहां पर आगे अब बर्थ क्या आगे अब बर्थ हम बोलतेंगे कि आपका बर्थ क्या है तो आप कि आज क्या है आपका वर्थ डे है है ना क्या है आज का वर्थ डे है तो आप क्या करोगे टाइप आई लगा के आगए और मैं बोलूगे साच क्या वात है टाइप आई लगा के आगए दोस्त आप बोलोगे सरा आज मेरा वर्थ है वर्थ है आज मेरा वर्थ डे है वेरी अगला देखो vitamin C की कोच किस ने की थी, vitamin C, दोस्तो cc नहीं करना है अप, vitamin C की कोच 2 second आपको दिये जाती है, अब आपका बिल्कुछ सही आंसर हो जाएगा, दोस्तो hole cut, किस ने की थी hole cut, अब c4 cat नहीं बोल देना, अब cut बोलना है, c4 cut, यहां पर पूरा है और यहां पर होल है और कट लगा है तो बिटामिन C की कोज किसने की थी होल गटने की थी और बिटामिन C का रासायनिक नाम क्या है तो S-Carbic है क्या है S कार्विक मैंने बोला कि बिटामिन C का रासाइनिक नाम क्या है तो आपने बोला सर C फ़र तो कार होता है और कार्विक रही है मैंने बोला कार्विक रही है कि हाँ S कार्विक रही है तो S कार्विक अमल ठीक है vitamin c का रासायने का नाम भी हो जाएगा और vitamin c की कोज कीती hole cutने, ऐसे भी याद करना है रुदिरबर्ग की कोज किस ने कीती अब दोस्तों आपको traffic boy में याद करना है आप लोग बोलते हैं कि मेरी number कम क्यों आते हैं आप कुछ नया करो, पढ़ते तो आप बहुत हो लेकिन कुछ ऐसी चीजे याद करो जिसको जानते हुए भी आप पेपर में गलत करके आते हो ऐसी ट्रिक से याद करो कि आपके माइंड में वो सेट हो जाए आप लगातार बनी रहे है इस चैनल पर आपको ट्रिक की ट्रिक वीडियो मिलेंगे रुदिर बर्ग यानि की बिलड ग्रोप आप बोलते ना मेरा बिलड ग्रोप है ए प्लस है ना ऐसी आपका बिलड ग्रोप होगा आप बोलोगे सर मुझे बिलड ग्रोप की जवरत है बोलोगे ना कभी जवरत पड़े तो बता दिना रुदिर बर्ग की कोच किस ने की थी तो आप बोलोगे सर मुझे बिलट गरूप की जवरत है मैं बोलूगा कब आप बोलोगे सर कल बोले कल हाँ और मुझे कल लेके कहा करना है लेंड करना है और दिल्ली जाना है तो रुधिर बर्ग की कोच किस ने की थी कार्ल लेंड इस्टीनर यानि की जो बिकल्प नम्मर डी है वो सही है अगला बताना है दोस्तों आपको इंसूलिन की खोच किस ने की थी दो सेकंड में आपको उत्तर का चैन करके कमेंट में लख देना है इंसूलिन की खोच किस ने की थी तब आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो बैटेन, बैटेन से नहीं लग रहा आपको बैटेंग, बैटेंग कुण करते थे, सुनील गावसकर, और यहाँ पर देखो इंसूलिन, इंसूलिन मलब सुनील, ऐसे आभास नहीं हो रहा आपको, इंसूलिन, सुलिन, है न, तो सुनील गावसकर क्या करते थे, बैटेंग करते थे, तो इंसूलिन की खोच कुण करेंगे, बैटेन, बैटेन, बैटेन से बैटेन, इंसूलिन, सुनील, है न, गावसकर बैटेंग करते थे, यह बैटेंग, ठीक है, अब बताना है आपको जीवानों की खोच किसने की, बनाया है तो उसको जीवन जीने का हक है तो जीवानों की खोच कौन करेंगे जल्दी से बता देना और आपका बिल्कु सही आंसर आपने बता दिया है ट्रेक आपने भी लगा ली है लिवेन हाग है ना जीवानों को जीने का क्या है हक है हक तो लिवेन हाग ठीक है जीवानों को जीने का हक है ती नम्मर आपका बिलकूब से हो जाएगा अंगला बताना दोस्तों DNA की कोच किसने की थी DNA तो आपका बिलकूब से हो जाएगा दोस्तो जैंस वाट ने किसने की थी जैंस वाट एदेखो Mr. सुदीर च魚 जी नूच के है ना dit değer करते हैं DNA टेस्ट करते हैं न्यूच का DNA DNA टेस्ट करते हैं और सबकी बाट लगा देते हैं और जिसका बनता था बिगड़ता था सबका किरक्रा कर देते क्या करते थे किरक्रा तो DNA DNA की कोच कौन करेंगे Gems Watt क्योंकि DNA में Watt लगा देते हैं और क्रिकरा कर देते तो क्रिक Gems Watt क्रिक ठीक है अब बोलना नहीं आपका भी DNA DNA सन ने बताया था कि DNA में वो क्या करते वाट लगा देते सब की यह ना आप भी देख ले ना सुधीर चोधरी का DNA टेस्ट G News पर तो Gems Watt आपने भी देखा होगा अंगला बताना है दोस्तो बिटामिन D की कोच किस ने की थी बिटामिन D की कोच तो आपका बिलकुछ सही आंसर हो जाएगा दोस्तो क्या हापकिन्स किस ने की थी हापकिन्स ने की थी और बिटामिन D का आपके डेड़ी वो घर के हापकिन्स होते हैं फूल नहीं होते अब बोलनी देना आप डेड़ी से पूछ लेना थोड़ी सरा डेड़ी आप घर के हापकिन्स हो डेड़ी बोलेंगे हाँ हापकिन्स है हापकिन्स और फिर बोला कि हाँ बाकी हापकिंग कौन है तो वो बोलेंगे यहां पर इस चित्र में कि हापकिंग आपकी मम्मी और हापकिंग मैं हूँ ठीक है तो डीप और डेडी और डीडी क्या रहते हैं हापकिंग रहते हैं घर के तो विटामिन डी की कोज हापकिंग ने की थी हापकिंग याद कर लेना ह दोस्तो, फनी ट्रेक जैसे भी याद हो, याद होनी चाहिए, होय्जार, द Lambethic की खोज चार विकल्ब हैं, और आपको बताना है, और आपका बिल्कुछ सही आंसर हो जाएगा, विकल्ब नम्मर आ, विकल्ब नम्मर आ, यानि की हनी, हैंनि में अब हनी मून नहीं वोल डि लेतरब नहीं तो भूलर है, यहां नहीं Atlas हमाम में लिए हम्यो को रहते है वर मेंन तो हैंनि में लुद्ध है NIH मसं एक है जल का प्यशमान कितना होता है तब आपका बिलकुछ सभी आज़िया आंसर क्या हो जाएगा साथ, ठीक है जल का पियच मान कितना होता है साथ होता है और एक चीज बताना दोस्तो कि जल जो है हम बोलतेना कि जल है तो कल है और जिन्दिगी पर हमारा साथ नहीं छोड़ेगा तो कौनी चुड़ेगा जल अर्थात जल हमारी जिंदिगी भर के लिए उपयोगी है और हमें साथ लेकर के चलना है बॉटल में ठीक है तो साथ लेकर चलना है तो साथ जल का पीच मान क्या हो जाएगा साथ ठीक है जल हमें साथ लेकर चलना है तो पीच मान साथ ठीक है याद हो रहा ना आपको अंगला देखो नमक का पीएच मान कितना होता नमक का नमक का पीएच मान बताना है तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा साथ ठीक है जिस प्रकार हमें जल को साथ में ले के चलना है बैसे ही जब आप खाना बनाते हो या कुछ करते हो तो नमक साथ में लेते हो कि ने लेते नमक का साथ होना भी उसी प्रकार जरूरी है ठीक है तो नमक का पियच मान भी कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा ठीक है अब हर एक चीज में खाना में जो है नमक डालते हो नमक साथ में चाहिए, तो नमक तो होनी चाहिए आपके साथ, तो साथ हो जाएगा नमक का पीएच मान, ठीक है, अंगला देख लो, रक्त का पीएच मान कितना होता है, रक्त का पीएच मान बताना है, तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 7.4, यह रक्त का पीएच मा कि रक्त दान जो सिविर है वो सबता है कि सातों दिन लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए सातों दिन तो आपका साथ हो जाएगा रक्त सिविर ठीक है और चार बार साल में चार बार एक बरस में चार बार आपको रक्त दान करना चाहिए तो साथ दिसमलाव चार ठीक है रक शित्वारी स्वर पतारों आपकी सातों दिन लगना चाहिए और चार वार आपकर केड़ने, रक्त डाण करना चाहिए लिए 74 यह रक्त का पी-अच मान हो जाएगा. ठीक है याद रख लिए न दान सिविर ठीक है और आप बरस में चार बार डॉनेट करोगे तो किसी की आखों में आशू आपाएंगे क्या नहीं आपाएंगे तो आशू का पीएच मान कितना हो जाएगा साथ दिसमलोग चार ठीक है इस प्रकार से याद रख रहे ना आशू नहीं आएंगे अगर बरस में चार बार बिलट डॉनेट करेंगे तो ठीक है अंगला आपको बताना है दोस्तो नीबू का पीएच मान कितना है नीबू सभी लोग जानते होंगे नीबू का पीएच मान कितना होता है तब आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तो दो चार ठीक है टू पॉइंट फोर दो चार अब एक चीज बताना इस दसका नोट है अब आप दसका नोट लेके जाना और बोलना नीबू दे दो तो आपको सो नीबू नहीं मिले कितने मिलेंगे दो चार नीबू मिलेंगे ठीक है दस रोपया के आपको दो चार नीबू मिलेंगे जड़ा जाके देख लेना तो नीबू का पीएच मान कितना होगा टू पॉइंट फोर यानि की दो चार ठीक है नीबू का दो चार ठीक है अंगला देखो याद हो रहा है तो वीडियो को लाइक जरू करें दूद का pH मान आपको बताना है दूद का pH मान कितना होता है तब आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो 6.4 अर्थात 64 ठीक है आज महंगाई की दोर में आपको बता है दूद कितनी रूपया लीटर है 64 रूपया है ना 6.4 एनी 64 तो 64 ठीक है तो दूद का pH मान कितना हो जाएगा 64 ठीक है 6.4 यह दूद का pH मान हो जाएगा अंगला देख लो सराप का pH मान कितना होता है सराप का pH मान आपको बताना है कितना होता है 2.8, 2.5, 3.6 या फिर 2.6 तो आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तो दो दिसमलाव आठ आज कल ब्यक्ति क्या कर रहे हैं दो बजे से लेकर रात त्री आठ बजे तक केवल क्या पी रहे हैं सराब पी रहे हैं कब से लेकर दो बजे से आठ बजे तक तो दो दिसमलाव आठ बजे से क्या पी रहे हैं शराब तो सराब का पी एच मान दो आठ है ना तो 2.8 आपका सरापका पी-एच मान हो जाएगा, याद रख लिना, ठीकिए, अंगला देखते हैं दोस्तों मानाव लार का पी-एच मान कितना होता है? मानाव लार का हमें पी-एच मान बताना है, कितना होता है? तब आपका बिल्कु सही आंजर हो जाएगा A है ना 65 से 75 यानि कि 6.5 से 7.5 ठीक है तो हमें ने क्या करेंगे 65 से 75 अब 65 हो या 75 साल का ब्यक्ति हो अगर उसके सामने ये रसगुला रख दिये जाएं तो उसकी जीब में क्या आ जाएगा लार आ जाएगी लार ठीक है तो मानो लार का पी एच मान कितना होगा अब आप बोल दोगे सार चाहे 65 का हो या 75 का लार तो आ ही जाएगी तो 65 यानि 6.5 पाइब 75 यानि कि 7.5 ठीक है तो ये चीज़ आपको याद रखनी है मानो लार का पी एच मान अंगला देख लो समुद्र जल का pH मान क्या होता है तब आपका बिलकुष सही आंसर होगा आठ दिसमलोव पाँच ठीक है कितना होता है 8.5 होता है काय का समुद्री जल का यह है समुद्र और यह समुद्र है यहाँ से कितने किलो मीटर दूर है 85 km दूर है और यहां तक का किराया भी आपको 85 लगना है यानि कि समुद्री जल का pH मान आपका कितना होगा 8.5 यानि 85 ठीक है 85 यानि 8.5 ये समुद्री जल का pH मान हो जाएगा क्योंकि आपको 85 km जाना है तो 85 रुपय किराया भी देना होगा 8.5 ठीक है अंगला आपको बताना है दूस्तों मानव मूत्र का पी एच मान कितना होता है मानव मूत्र का बताना है प्रश्न किरमांग 11 का उत्तर तब आपका बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा 4.8 से 8.4 अब 4.8 है यहाँ पर उल्टा कर दो 8.4 यह क्या है मानव मूत्र का पी एच मान होता है अगनी नीर्जा रोग बताना है आपको 2 सेकंड दिये जाते हैं 4 बिकल्प में से आप चैन करके उत्तर जिरूर बताएं तब आपका बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अगनी नीर्जा रोग समद्ध थे सेव से आपने सेव खाया होगा यह सेव है तो आप क्या डालोगे नीर डालोगे नीर डालोगे तो अगनी नीर जा काई की खेती में सेो की खेती में है ना सेो की फसल में अगनी लग गई है तो आप नीर डालोगे तो अगनी नीर जा रोग होगा वो किस से संबंदित होगा सेो से संबंदित होगा याद रख लेना ब्राउन मतलब क्या होता है भूरा ठीक है और आप यहां पर देखें इधान ग्यहूं नीबू फूल गोवी इन वैसे भूरा कौन होता है भूरा जल्दी से बताएं और उत्तर आपको बताना है ब्राउनिंग रोग किस से सम्बन देते तब आपका राइट आंसर क्या हो और यह ब्राउन जो रोग होगा यह फूल गोवी से सम्बन देत होगा यानि कि जो बी नमबर है वो बिल्कुर शाही है ठीक है अगर याद हो रहा है तो वीडियो को लाइक जरू करें और शेयर जरू करना है और पेस्बुक पर जुड़ जाना है सेल्प स्टेडी क्लास से स्मिज सुमित दें अपना पेज है जो उसे जाओ उड़ना है यूटयूब पर सर्च करना सेल्प स्टेडी कलास सी सुमित जन हर रॉट रोग संबंदे थे किससे संबंदे थे हर रॉट रॉग तब आपका राई टांसर हो जाएगा दोस्तों चुकंदर हर राट रोग सम्मंदे थे चुकंदर से अब आपको याद रख लिए ना अगर आप कमजोरी है आपको तो आपको खाना है हर रात को क्या खाना है हर रात को खाना है चुकंदर तो हर राट मतलब हर रात को क्या खाना है चुकंदर खाना है तो चुकंदर से समंदर जो रोग हो जाएगा वो कौन से हो जाएगा हर राट ठीक है हर राट रोग याद हो रहा है तो लाइक जरू करें अंगला प्रशन आपको बताना है मार्स रोग किसे समंदे थे मार्स रोग बताना है किसे समंदे थे चुकंदर से, फूल गोवी से, मतर या फिर नीबू से तो मार्स रोग आपका बिल्कु सही आंसर होगा जो तो मतर मतर से समंदे थे मार्स रोग मार्स से क्या बजाएगा मास मतलब महीना है ना हर महीने आपको क्या खाना है हर मास आपको खाना है मतर हर मास आपको मतर खाना है तो मार्स रोग कौन सी फसल से संबन देत होगा मतर से संबन देत होगा मार्स ठीक है हर मास क्या खाना है आपको मतर खाना है ठीक है तो मतर से तो आपने बिल्कुल सही बताया दोस्तों केला, केला आपका बिल्कुल सही है, यहाँ पर देखो चित्र में, यह केला यहाँ पर माटे जा रहे हैं, है ना, आपको भी जल्दी पहुंचना है, नहीं तो आप क्या रहा हो जाओगे, बंचित रह जाओगे, बंचित, है ना, ट सब्कुर्ण तो आप बंची जाओगे तो बंची ऑप रोग किससे सब्ढ़ने trahiu होगा केला से हो रहा है न ऐसे और शॉयाद को है तो लैक डिशुज अगला देखते हैं किससे सब्ढ़ने कि तेक्का हो जाते ने आप लोग गाउं में बोलते टिकका टिकका हो गया यार तो टिकका रोग बताना है आपको तब आपका बिल्कुश सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर देखो मुंगफली से सम्मन्दे थे यह है टिकका रोग यहां पर आप मूंग फली के पत्ते देख रहा हैं यह आपको टिक का टिक का टिक टिक लगा रहा है है ना अम बोले चेना तिक लगा दो या टिक अंगला देख लो डाइबेक रोग किसे सम्बंद देख तो आपका बिल्कु सही आंसर हो जाएगा दोस्तों काई से सम्बन देते नीबू से सम्बन देते डाई बैक है ना और आप जब बालों में डाई करते हो तो नीबू डालते हो बालों में डाई करते हो तो नीबू डालते हो बालों में डाई करते हो आप बलेक करने के लिए ब बशते पूरे ये डाइबेक होता है नीबु में ठीकिह चित्र के मादियम से आपको समझ में आ घया होगा ये क्या है डाइबेक होता है क्यमे नीबु से संबन्धित है नीबु की फसल से ठीक है नीबु के फवर्दी से संब्वन्दित अंगला देखो question नेक्रोसिस, नेक्रोसिस रो किस्ते सम्मंदित है, आपको यहां नहीं लग रहा कि नेक्रोकोसिस, नेक्रोसिस, नेक्रोकोसिस, है ना, नेक्रोकोसिस आउला नहीं मिलेगा आउला, नेक्रोकोसिस यह है आउला, तो नेक्रोकोसिस क्या नहीं मिलेगा, अगर आउले लेके जा नेकरोकोषिस, तो आपका वी नमबर बिल्कुँच सही हो जाएगा, आवला नेकरोकोषिस, ठीक है, नेकरोषिस आवला से समदेद, अंगला देख लो दोस्तों, कोटर रोग किससे समदेद, कोटर कोटर बताना है, कोटर तब आपका बिल्कुच सही आं geben गाजर से संब्दित है और यह है गाजर तो इस गाजर को हमें कतर कतर की खाना है कतर कतर के कोटर कोटर है ना कतर कतर की खाना है गाजर को तो कौन खाएगा सबी खाएंगे कतर कतर के तो कोटर कोटर रोग किस से हो जाएगा गाजर से संब्दित है कोटर ठीक है कोटर रोग ग गाजर सी सम्बंदित होगा अंगला देखलो लाल सलन रोग किस से सम्बंदित है लाल सलन रोग केला से आवला से गन्ना या फिर गाजर से तो आपका बिलकुर राइट आंसर है दोस्तो गन्ना से सम्बंदित है कौनसा कौनसा रोग गन्ना से सम्बंदित ए लाल सलन रोग है एकाई से सम्बन देते है गन्ना से सम्बन देते है यहाँ पर देखो यह है लाल चनन रोग इस प्रकार से गन्ना में लाल चनन रोग लग जाता है और गन्ना क्या हो जाता है खराब हो जाता है यह गन्ना की फसल आप देख रहे है इसमें लाल चनन रोग लगता है ठीक है तो जब गणने से संबंदे थे लाल छणंद्रों अंगला देख लो दूस्तों रस्ठ एक तूण्डू上 से संबंदे थे एक बात बताना दोस्तों अगर आप किसान है या किसान के बेटे हैं या किसानों के बारे में जानना चाहते हैं, तो किसान जब ग्याहूं काट काट के आता है, तो वो क्या करना चाहता है, रस्ट करना चाहता है, ठीक है, और जब ग्याहूं काटता है, तो सिर्फ टुंडा रह जाते हैं, टुंडा रह जाते हैं, नीचे ग्याहूं के, इस प्रकार से ये टुंडा, तो टुंड एह रोक किससे समंदित हो जाएइगे ग्याहू से समंदित हो जाते हैं किसान क्या करता है ग्याहू काटने जाता है तो वहां से आता है तो रेस्त करना चाहिता है तो rest संबन देते हैं ग्याहूं से अब जब ग्याहूं काटते हैं तो नीचे उसमें टुंडू टुंडा रह जाते हैं तो टुंडू ये भी ग्याहूं से संबन देते हैं तो ग्याहूं आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अंगला देखो दोस्तो खेरा खेरा वा बिलास्ट र दान से समंद देते रोग, खेरा और बिलास्ट रोग समंद देते धान से, यहां पर देखो दोस्तों, यह है खेरा रोग, जो धान है, वो खेरा जाती है, पीली पीली पड़ जाती है, तब इसे खेरा रोग कहा जाता है, ठीक है, और यहां पर देखिए, यह बिलास्ट रोग बिलास्ट रोग जब हो जाता है तो इसके जो दाने हैं वो बिलास्ट हो जाते हैं उसमें कुछ नहीं बचता है ना बिलास्ट हो जाते हैं हम बहुते हैं बिलास्ट कर दो मतलब कुछ नहीं बचेगा बैसे ही धान में भी क्या होता है कि जो उसके दाने होते हैं दाने में तो आपका right answer होगा जोस्थो आलू से संबनते हैं अब आपने आलू देखा होगा इह है आलू, इसमें हो गया बिलेक हट रोग, अब आप जब सब्जी बनाते हो तो बिलेक को हटा देते हो और इतना काटके सब्जी बना लेते हो तो बिलयक हट बिलयक हट है किस से संबंदित होगा आलू से संबंदित ऐसा आलू था इसमें बिलयक आ गया बढ़ता गया और पूरा खराब हो गया तो बिलयक हट रोग आलू से संबंदित हो जाएगा चीक है आलू से तो याद रख लिना आपका याद हो जाए तो आपका बिल्कुश सही अंसर होगा दोस्तों वाजरा से वाजरा से सम्मान देते हैं यह देखिए यह है वाजरा है ना और इसमें हरत बाली रोग इस प्रकार से हरत बाली रोग हो जाता है तो कैसे हो जाता है बाजरा से और एक और चीज कि आप हरी सबजी लेने कहा जाते हो बाजर जाते हो बाजर जाते हो बाजर जाते ना हरी सबजी लेने तो हरतबाली सबजी बाजर जाना है हरतबाली सबजी लेने कहा जाना है बाजर तो बाजरा से बाजरा सबसे पहला जो नम्मर है वो सही है लंबाई का मात्रक क्या है मीटर अब आपको पता है कोई लंबाई यह लंबाई आपको नापनी है तो आप काई से नाप होगे एक मीटर दो मीटर है ना तो मीटर से नाप होगे तो लंबाई का मात्रक तो सबी लोगों को पता है क्या है मीटर ठीक है यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका वी है वो सही हो जाएगा अब इसको कैसे याद रखना है MPR से क्या बनेगा Ampli Farm ठीक है और Ampli Farm को चलाने के लिए आपको बिद्दुत की ज़ुरत होती है तो आप याद रख लिना बिद्दुत की धारा का यहाँ पर आएगी Ampli Farm है तब यह Ampli Farm चलेगा ठीक है तो बिद्दुत धारा का आपका यहाई मात्रक क्या हो जाएगा Ampli Farm यानि कि MPR ठीक है इस परकार से याद रखना है अंगला देख लेते हैं दूसतों द्रबमान का मात्रक है द्रबमान का मात्रक बताना है आपको आपका सही उत्तर हो जाएगा किलोग्राम यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका V है वो विलकुर सही होगा ठीक है किलोग्राम एक किलोग्राम आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ठीक है एक किलोग्राम है और कोई भी आप ध्रब्मान नापते हैं तॉलते हैं है ना तो काई में किलोग्राम में तो बी नम्मर आपका यहाँ पर बिल्कुर सही होगा किलोग्राम ठीक है ताप का मातरक बताना है दोस्तों आपको ताप का मात्रक क्या है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों केल बिन क्या है केल बिन ताप का मात्रक माना जाता है केल बिन से क्या बनेगा केला और अगर आप जादा केला खाते हैं तो आपको सर्दी जुखाम हो ज जाएगा क्या बढ़ जाएगा ताप तो ताप का मात्रक क्या होगा ताप आपका बढ़ेगा केला खाने से सर्दी जुखाम होता है केला से बनेगा केल बिन तो ताप का मात्रक क्या होगा केल बिन अब याद रख लेना है आपको अगर ताप की बात आए तो आपका ताप कैस से बढ़ेगा आपको याद रखने ना है केला खाने से केला खाया सर्दी जो खाम हुआ और केल बिन आपका हो जाएगा सही ठीक है अंगला दोश्तों आपको बताना है जोती ती बृता का मात्रक क्या है तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा केंडला है ना जोती ती बृता ये आपको केंडल देख रही होगी तो ये क्या है जोती ती बृता और इसमें जोती जल रही है तो ये जोती ती ती बृता का मात्रक क्या होगा केंडला ये तो सभी लोगों को पता है ठीक है अंगल तब आपका बिलकुँ सही आंसर क्या हो जाएगा बाट अब एक चीज बताना दोस्तो यह बिद्दुत का तार आया है यहाँ पर और आपको इसने आपने इसको पकड़ लिया ठीक है तो इसमें बहुत सक्ती होती ना तो आपकी क्या लग जाएगी बाट लग जाएगी इस प दुत का तार पकड़ोगे तो उसमें बहुत सक्ती होती है आपकी क्या लग जाएगी बाट लग जाएगी इसलिए आपको बिद्दुत सक्ती का जो मात्रक होगा क्या होगा बाट हो जाएगा ठीक है ऐसे याद रखना है अंगला है आपका समय का मात्रक क्या है तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा second समय का मात्रक है second आप घड़ी में देख रहे होंगे एक-एक second आपके लिए कीमती होता है ठीक है? तो समय का मात्रक second सभी लोगों को पता है याद भी आपको है next देखो कार और उर्जा का मात्रक क्या है? कार और उर्जा का मात्रक यहाँ पर बताना है हमें तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा Joule ठीक है? इसको एक मेंट के लिए आप जल कर दो ठीक है? अब आपके लिए कोई कार करना है तो काई की जो उर्जा की और उर्जा आपको कहां से प्राप्त होगी जवाब जल पी होगे ठीक है तो कार और उर्जा का मातर क्या हो जाएगा जूल ठीक है जूल जल है ना इस पर कार से याद रखेंगे कार करना है तो उर्जा की ज़ूरत है और उर्जा हम जल पीएंगे तब हमें उर्जा मिलेगी तो जल पीना है यान आपको कमेंटर में लिखना होगा दाब का मात्रक यहां पर बताना है आपको प्रशने किरमांक नौका उत्तर तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दाब का मात्रक क्या होता है उत्तर आपने बताया है पासकल ठीक है पासकल अब एक चीज बताना दोस्तों जवाब पर पास हो सकते हो, नहीं, है न, आपके उपर दवाब है कायका की परिक्षा पास करना है, दाब से दवाब है कायका परिक्षा पास करने का, तो दाब का मात्रक क्या हो जाएगा, पासकल, ठीक है, पासकल, यह से याद भी करना है, अंगला question देखो, प्रेरक का मात्रक क्या है, प Henry, Henry आपका सही हो जाएगा यानि की बिकल्प नम्मर B, अब आपको पता होगा प्रेरक मतलब आप समझते हैं, इसको हम लेंगे प्रेणा, है ना, प्रेणा, प्रेरक, कुछ प्रेरक तत्त होते हैं, तो A मुर्गी ऐसी प्रेरक है, कि सुबा उठ जाती है जल्दी, आप इससे प्रेणा लो, है ना, ए आपकी प्रेरक बनेगी, कि आपको भी जल्दी सुबा उठ कर क्या करना है, तैयारी करना है एकजाम की, तो प्रेरक बनेगी कौन, हैन, हैन मतलब हैनरी, तो प्रेरक का मातरक क्या हो जाएगा, हैनरी, प्रेरक कौन बन गई, हैन, तो प्रेरक का मात इस प्रकार से आपको याद रखना है अंगला कॉस्चिन देखलो बलका मात्रक क्या है? बलका मात्रक बताना है प्रशन किर्मांग 10 का उत्तर तब आपका right answer हो जाएगा दोस्तों new tone ठीक है क्या है new tone ये बल का मात्रक माना जाता है अब एक चीज बताना आप लगातार प्रयास करते हो कि हमें new बल मिल जाए new new नया नया बल मिलते जाए इस प्रकार से आप बनना चाहते हो सकती साली नय नया बल प्राप्त करना चाहते है नय नय बल प्राप्त करना चाहते है तो new tone है ना new tone इस प्रकार से याद रख लेना आपको तो बल का मात्रक क्या हो जाएगा new tone यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका a है वो बिलकुर चाहिए होगा अंगला देखो बल का मात्रक है तो new tone तो आपका बल का मात्रक बिलकुर च यह है ना हम लोग क्या करते हैं ठंडा पानी दो ठंडा पानी दो कूल पानी तो अगर कोई आबेस में आ जाए तो आपको क्या करना है उसे कूल डाउन करना है कूल कूल पानी देना है तो कूल आम आबेस में कूल आम ठीक है आबेस में कोई आता है तो उसे कूल करना है तो कुलाम, इस प्रकार सी जाद रखना अंगला देको, आभरिती का मात्तरक क्या है, आभरिती न्यूटान हैन्री, हर्टज या फिर कुलाम तब आपका राइट आंज्र क्या हो जएगा, दोस्तों? हर्टज ठीके, हर्ट जी जो होगा, वो क्या हो जएगा आप बृति का मात रखोगा अब आपका भी हार्ट होता है हार्ट है ना आपने हार्ट पता ना दिल दिल सभी का होता हार्ट होता है तो अब यह जो आप चित्र में देख रहे हैं कि आप किसी को नहीं देना है ना दिल ऐसे नहीं देना अगर ए दिल आपका तूट जाए तो क्या हो जाएगा आपके हर्ट्स की जो आबरती है वो बढ़ जाएगी ठीक है तो हर्ट्स का मात रख हर्ट्स किसका मात रखोगा आबरती का तो आप लोग याद रख लेना कि दिल की चाबी किसी को नहीं देना अपन को ठीक है तो आबरिती का मात्रक हार्ज ठीक है तो हार्ड जी क्या बनेगा हार्ट और हार्ट की आबरिती कब बढ़ती है जब दिल चूटता है ठीक है तो याद रखें अंगला कोस्चन दे को चाल का मात्रक है तो क्या है चाल का मात्रक बताना है प्रश्निक्रमांग 13 का उत्तर तब आपका बिल्कुश सही आंसर होगा चाल का होता है मीटर पिर्टी सेकंड सभी को पता है क्या है इसका मात्रक होता है चाल का मीटर पिर्टी सेकंड ये चीज आपको याद रखनी है चाल होती ना कोई चाल कितने मीटर पृति सेकंट की रफ्तार से इसकी चाल है ठीक है तो मीटर पृति सेकंट आपका बिल्कुँ सही होगा लेंस की छमता का मात्रक बताना है हमें यहाँ पर लेंस की छमता का मात्रक अब दोस्तो एक चीज आपको बताना है कि लेंस कौन डालेगा डाक्टर, डाक्टर से मिलता जुलता आपका सब्द कौन है डाई ओफ्टर, है ना, डाई ओफ्टर, डाक्टर इस परकार से तो lens कौन डालेगा doctor और doctor से जो मिलता चुलता आपका सब्द है die after doctor है ना तो doctor आपका सही हो जाएगा lens की छमता का मात्रक die after अंगला question देखो पिर्तिरोध का मात्रक क्या है दोस्तों अभी आपने देखा होगा कि corona संक्रमण फेला और उसमें कहा गया कि पिर्तिरोधक चमता बढ़ाएं रोग पिर्तिरोधक चमता बढ़ाएं तो पिर्तिरोध पिर्तिरोध रोग पिर्तिरोधक अगर चमता आपको बढ़ाना है तो आप से कहा गया कि आप नित्य क्या करें योग करें योग जब आप करते ह तो आप बोलते हो ओम इस प्रकार से करते ना तो ओम प्रतिरोध का मात्रक क्या है ओम अगर आपको प्रतिरोधक शमता बढ़ाना है तो क्या करने होगा ओम का योग करना होगा जब करना होगा तो प्रतिरोधक का मात्रक क्या होगा ओम याद रखो अंगला है दोस्तो ध्वान ध्वनी तीब्रता का मात्रक क्या है ध्वनी तीब्रता निूटान केलबिन ओम या फिर डेसीबल तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या होगा ध्वनी तीब्रता का डेसीबल कई बार पूँचा गया है और कई बार आपको याद भी है ठीक है ध्वनी तीब्रता का आपका ड ठीक है ये विभिन प्रकार के अणू मिलकर क्या बनते हैं एक परमानू बनते हैं अब ये अणू है ठीक है अणू तो अब आप इसे खरीदने जाओगे तो क्या करोगे पूछोगे ना कि इसका मोल क्या है मोल क्या है इस अणू का मोल क्या है तो अणू का भार मात्रक क्या हो आयतन तो सभी लोगों को पता है घन मीटर ठीक है आयतन का मात्रक होता है दोस्तो घन मीटर सभी लोग याद रखेंगे घन मीटर आयतन का मात्रक हो जाएगा अंगला देख लो बिद्धुत बिभाओ बिद्धुत बिभाओ बिभवांतर का मात्रक क्या है बिद्दुत बिभाव बिभवांतर का मात्रक क्या हो जाता है मात्रक हो जाता है दोस्तों बोल्ट ठीक है तो याद रख लेना जहां पर भी बिद्दुत के ऐसे वायर आए इस प्रकार से बिद्दुत के तो इसको अंतर से अंतर से बोल्ट कसना है यहां पर कसे जाएंगे तो यह अंतर से कसना है जिस प्रकार से यह तो बिभाव अंतर बिभवांतर है ना बिद्दोत बिभाव या फिर बिभवांतर का मात्रक क्या हो जाता है बोल्ट क्योंकि बिद्दोत बिभवांतर में अंतर से बोल्ट कसना है अंतर से क्या कसना है बोल तो अंतर विवव अंतर आपको याद रखे नहीं, बोल्ट इसका मात्रक हो जाएगा, अंगला है दोस्तों कॉल का मात्रक क्या है, कॉल का मात्रक आपको बताना है, मैं आपसे कहूं कि कॉल बनाने के लिए आप रेडी हैं, मैं आपसे बोलना हूं कॉल बनाने के लिए आप र इसे ही बहुत ही महत्पून से बटाएंशूर में जा आकर के देखें संदी, समास, एह हिंदी के सभी टिर्की वीडियो उपलब दें और भी आपके GST सम्मंदित बहुत सारे टिर्की वीडियो उपलब दें तो वीडियो को लाइक करके सेर अबस्थ करें दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट के मादने हमसे बताएं और आप हमारे टेलीग्राम ग्रूप से जोड़ सकते हैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की लिंक दी है तो आप डिस्क्रिप्शन में जोड़ें ठीक है और अगर नहीं जोड़ पा रहे हैं तो टेलीग्राम एप डाउनलोड करो उसमें सर्च करो IAS study trick IAS इस से आपको टेलीग्राम में IAS study trick सर्च करना है और जोड़ हो जाना है ठीक है सभी लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट के मादले हमसे जरूर बताएं और भी आंगे इसी प्रकार की new new trick लाते रहेंगे ताकि आपको याद होता रहे एक्जाम में आप पास होते रहें जैहि भेड़िएived लोगों और गae जो उड़े से एक्डेंट रहेंगे डोने हैं को पिता हमसे जड़ हैं अ2 भी अङरव खliखने बताएं और रहेंगे हंगे जा कर दोड़ पास हमसे डाते हमसे बताएं जाके एक मेंगे हमसे भासे हमसें ऐसाई प्सक्ञाम मेंण पास्ल वासे